ओम श्री गणेशाय नमः। राधा राय दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, बिना अल्ट्रासाउंड के आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपने बेबी बॉय को कंसीव किया है या बेबी गर्ल को? दोस्तों, यूं तो देखिए हर औरत का सपना होता है माँ बनने का, और बेटा बेटी को लेकर भी बहुत सारे क्वेश्चन उसके मन में उठते रहते हैं कि हमें लड़का होगा या लड़की होगी। दोस्तों, अगर आप गर्भवती हैं तो सबसे अच्छा जो तरीका है जानने का कि आप लड़के को जन्म देने वाली हैं या लड़की को, दोस्तों वो है गर्भवती महिला के पेट के आकार को देखकर। अगर दोस्तों गर्भवती महिला का जो पेट है वो नीचे की तरफ से फुला हुआ है, उभरा हुआ है और उसका झुकाव नीचे की तरफ है तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। वहीं पर अगर गर्भवती महिला का जो पेट है वो अंडाकार यानी गोल आकार में नाभि के बिल्कुल सामने की तरफ उभरा हुआ है तो ये साइन देखिए लड़की होने का माना जाता है। दोस्तों, बहुत ही खास लक्षण है, इस लक्षण को आपको ध्यान से सुनना है। अगर गर्भवती महिला की आंखें देखिए पीली पड़ गई हैं तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। माना जाता है कि जब गर्भ में लड़का पल रहा होता है तो आंखें पीली पड़ जाती हैं, आपके हाथों के नाखून पीले पड़ जाते हैं। अगर आपके नाखून बहुत ज़्यादा पीले हो गए हैं या गर्भवती महिला की आंखें बहुत ज़्यादा पीली हो गई हैं तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है, क्योंकि नॉर्मली देखिए किसी की भी आंखें पीली नहीं होती हैं। और बहुत सी गर्भवती महिलाओं की देखिए जीभ पर सफ़ेद सफ़ेद वाई सा मतलब दही सी परत जम जाती है। अगर आपको पूरी प्रेगनेंसी में ही अगर ये दो लक्षण दिखाई देते हैं तो यकीन मानिए आपको लड़का ही होगा। अगला साइन बहुत ही सटीक है दोस्तों। अगर गर्भवती महिला के जो हाथ पैर है बहुत ज़्यादा सुंदर हो गए हैं, सॉफ्ट हो गए हैं, यानी देखिए जो महिला होती है उसके हाथ पहले से ही सॉफ्ट होते हैं, लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान अगर आपको और ज़्यादा सुंदर और सॉफ्ट लग रहे हैं गर्भवती महिला के हाथ पैर तो ये साइन देखिए लड़की होने का माना जाता है। वहीं पर अगर गर्भवती महिला के हाथ पैर बहुत ज़्यादा ठंडे रहते हैं, उसकी जो स्किन है रूखी है, ड्राई है, तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। अगला साइन है दोस्तों, पाँचवें छठे महीने में अगर आपको अपने बच्चे की जो मूवमेंट है, उसकी जो हलचल है, जो वो किक करता है, अगर आपको नाभि के निचले वाले हिस्से में यानी पेट के निचले वाले हिस्से में ज़्यादातर अगर आपको महसूस होती है तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपको पेट के ऊपरी हिस्से में बच्चे की हलचल किक महसूस होती है तो ये साइन लड़की होने का माना जाता है। अगला साइन है दोस्तों, अगर गर्भवती महिला के जो बाल हैं बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं और आपके बाल रूखे सूखे हो गए हैं, ऑयली हो गए हैं, तो ये साइन देखिए लड़की होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपके प्रेगनेंसी के दौरान बाल बहुत कम झड़ रहे हैं, आपके बालों की शाइन बढ़ गई है, ग्रोथ बढ़ गई है, तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। अगला साइन बहुत ही सटीक साइन माना जाता है, हमारे बड़े बुजुर्ग भी मानते हैं दोस्तों। अगर गर्भवती महिला को बहुत तेज स्ट्रॉन्ग स्मेल आती है खाने पीने की चीज़ों से, खासकर जब आप छौंक लगा रहे हैं या आटे से, रोटियों से, घी से, आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्मेल आती है, प्याज लहसुन की स्मेल आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही है, तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। और अगर आपको इनकी, अगर आप प्याज लहसुन काट रहे हैं, मतलब छौंक लगा रहे हैं, आपको पहले जैसा ही लग रहा है, आपको कोई भी मतलब स्ट्रॉन्ग स्मेल नहीं आ रही है, कोई भी मतलब जी खराब नहीं हो रहा, तो ये साइन देखिए लड़की होने का माना जाता है। दोस्तों, अगर गर्भवती महिला को जानने की बहुत अधिक जिज्ञासा है कि हमें लड़का होगा या लड़की होगी, तो आप चौथे, पाँचवें, छठे महीने में एक छोटा सा टेस्ट कर सकते हैं कि आप सबसे सुबह का जो यूरिन मतलब होता है, जो पहला पेशाब होता है, उसमें अगर आप एक चम्मच बेकिंग सोडा डाल दें और उसको एब्जॉर्ब करें, देखें अगर आपके यूरिन में बहुत ज़्यादा झाग निकलने लगते हैं तो ये साइन देखिए लड़की होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपके यूरिन में कोई भी झाग नहीं निकल रहा है, कोई भी मतलब उसमें झाग नहीं बना है, तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। अगला साइन है दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान जो गर्भवती महिला खूब पानी पीती है, उसके बाद भी उसका यूरिन बहुत ज़्यादा डार्क येलो आता है, तो ये साइन लड़का होने का माना जाता है। वहीं पर जब गर्भ में लड़की होती है तो वो गर्भवती महिला का जो यूरिन है वाइट या लाइट पिंक में आता है। और कई बार देखिए आप डिहाइड्रेट रहते हैं तो उसकी वजह से भी आपका जो यूरिन है बहुत ज़्यादा मतलब येलो आता है। दोस्तों, अगला साइन बहुत ही सटीक माना जाता है। अगर गर्भवती महिला को खाने में मीठी चीज़ें अगर ज़्यादा पसंद आती हैं तो हमारे बड़े बुज़ुर्गों का मानना होता है कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। वहीं पर अगर आप बहुत ज़्यादा चटपटा खाती हैं या आप खाने के साथ अचार लेना, रोटी के साथ अचार लेना पसंद करती हैं, अचार आपको ज़्यादा अच्छा लगता है या फिर आपको गोलगप्पे ज़्यादा अच्छे लगते हैं, तो ये साइन देखिए लड़की होने का माना जाता है। अगला साइन बहुत ही सटीक है दोस्तों, जिन गर्भवती महिलाओं की नाभि बहुत ज़्यादा बाहर को दिखाई देती है तो उन महिलाओं को देखिए लड़का हुआ है। और ये ऐसा माना भी जाता है कि जिन गर्भवती महिलाओं की नाभि कपड़े में से बाहर दिखाई दे रही है, यानी बहुत ज़्यादा बाहर को आ गई है, तो उनको लड़का हुआ है। दोस्तों, ये साइंटिफिकली कोई भी इसका लॉजिक नहीं है। जिन गर्भवती महिलाओं के देखिए नाभि बाहर नहीं आती उनको भी लड़का हुआ है। तो ये अधिकतर हमारे जो बड़े बुजुर्ग हैं वो बताते हैं कि जिन गर्भवती महिलाओं की नाभि बाहर आती है या नाभि बहुत ज़्यादा डार्क होती है तो उनको लड़का होता है। अगला साइन है दोस्तों, जिन गर्भवती महिलाओं का बार बार मूड स्विंग होता है, यानी आपको छोटी छोटी बातों पे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है या चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा रहता है, और साथ ही अगर आपको एसिडिटी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, सीने में जलन होती है, तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। तो दोस्तों, हमने काफ़ी सारे आपको लक्षण बताए हैं जिससे कि आप काफ़ी हद तक अनुमान लगा सकते हैं कि आपने बेबी बॉय को कंसीव किया है या बेबी गर्ल को। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई।